आज बनाने जा रहे हैं पुदेने का पराथा विद पनीर श्टाफिंग आज देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं यह हमने दो कप गयों का अटर ले लिया है जिसमें हमने कुछ मसाले लिये हैं जीरा 1 टेबल स्पून अज्वाइन 1 टेबल स्पून रेड चिली काश्मेरी लाल मेर्च तेस्ट धन्या मसाला थोड़ी सी ही और हल्दी पाउडर इसके लिए हमने वान बोल पुदेने का पत्ता धो के सुखा के रख लिया है और पनीर की स्टाफिंग करेंगे उसके लिए मैंने यह ग्रेट करके रख लिया है आटे में हम सबसे पहले इन पत्तों को थोड़ा सा बारी काट लेंगे कि अब अब अपना आटा लगाते हैं इस पानी थोड़ा थोड़ा डालेंगे जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं बहुत गीला नहीं और बहुत को नहीं कि इसे अच्छे से मैश करके दीरे दीरे हम इसको हमने अपना आटा अच्छे से लगा लिया है इसमें थोड़ा सा हम तेल आट करके इसे थोड़ा सा चिकना करके हमारा आटा सेट हो गया है यह हमने अपनी पनीर स्टफिंग के लिए लेड़ सब्रम पनीर ले लिए हैं इसमें हमें पुदिनी की चटनी बना के मिकस करना होगा चटनी के लिए हमने हाफ पॉल पुदिना हाफ पॉल धन्या थोड़ा सा जीरा दोल हरी मिर्च और कुछ लैसिन की कलिया ले ली है एंट समगरी जार में डाल देंगे और उसे पीस और यह पानी बहुत जरा सब्लेन नहीं हो गई है अब हम इसे पनीर में मिक्स कर देंगे इसे हम अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे अगर आपका ये चटनी थोड़ी सी ज्यादा गीली होगे ये आप जरा सा इसमें आटा मिक्स कर लेज़ें नहीं था हमारे पराटो कर सकते हैं ये बहुत जादा गीला नहीं होना चाहिए अब ये हमारी पनेर स्टफी पराटो के लोया बना देंगे इनके पेड़े बनाने के लिए हम इने तोड़ लेंगे अब हम इसमें पनीर फिलिम लगा देंगे इसको पूरा अच्छे से स्प्रैट कर देंगे अब बहुत ज्यादा फिलिंग नहीं करनी है अद नहीं तो पराठे आपके पड़ सकते हैं इसलिए आराम से अच्छे से इनको इस्प्रैट करना है कि आए और अब हम इन्हें ट्रैंगल शेप में ऐसे फोल्ड गर लेते हैं यह दोनों उपर से और यह नीचे से अब हम क्योंस प्यूसला झमी करते हैं प्यहिसम दाहित रिलिंग आर यहाँ आरे त हैं ज्या रिलिंग और उस done में और ये उगज़ भी माम्त्रा-णis कि आतलिस हैं त झाल झाल झाल